ABP News ने आज आपके लिए एक खास कार्यक्रम प्रस्तुत किया, जन मन धन कितना कैशलेस हुआ इंडिया, क्योंकि 8 नवंबर को नोटबंदी का एक साल पूरा हो रहा है। मोदी सरकार के मंत्री पहुंचे, उन्होंने आपके सवालों के जवाब दिए। संबित पात्रा जो कि स्पोक्स पर्सन है बीजेपी के, उन्होंने कहा कि बिल्कुल काफी फायदा हुआ है, इंडिया कैशलेस भी हुआ है, साथ ही में कितना काला धन वापस आया उसका भी उन्होंने एक आंकड़ा पेश किया। इसके अलावा अभिषेक मनु सिंघवी भी वहां पर मौजूद थे कांग्रेस से, उन्होंने उस पर कटाक्ष किया। और जन मन धन का जो उद्देश्य है, इस कार्यक्रम का जो उद्देश्य है वो ये है कि सरकार में जो मंत्री हैं वो आपके सवालों के जवाब दें। आपके अंदर जाहिर सी बात है ये सवाल उठ रहा होगा कि नोटबंदी हुई, बहुत से लोगों को कुछ कठिनाइयां उठानी पड़ी, जो सरकार ने भी माना कि वाकई में लोगों को परेशानी हुई। ऐसे में जब एक साल इसे पूरा हुआ, कांग्रेस लगातार इसको लेकर निशाना साध रही है सरकार पर, लेकिन सरकार के मंत्री क्या जवाब दे रहे हैं, ये आपके लिए लेकर आया है हमारा कार्यक्रम जन मन धन। सुनिए।
ये कदम देश हित और जनहित का कदम देश ने भी स्वीकार किया है, अर्थव्यवस्था समझने वालों ने भी स्वीकार किया है कि छोटी मोटी समय के लिए अगर कठिनाई उठानी पड़ी, लेकिन उसके जो लंबे अरसे के लाभ हैं वो इस देश को बहुत तेज गति से विकास के मार्ग पे ले जा पाएंगे।
सबसे रोचक बात यह है कि हमने दो लाख चौबीस हजार कंपनियों को रजिस्टर किया है। ये कंपनियां कौन थी? एक मकान में सौ सौ कंपनियां, और उसमें पैंतीस हजार कंपनियों ने सत्रह हजार करोड़ रुपया जमा किया नोटबंदी के बाद। पैंतीस हजार कंपनियों ने सत्रह हजार करोड़ रुपया जमा किया। और एक कंपनी तो कमाल की थी, उसके बैंक अकाउंट में निगेटिव बैलेंस था और उसने दो हजार चार सौ चौरासी करोड़ रुपया जमा किया और उसको विड्रॉ कर लिया। एक कंपनी के अकाउंट में साठ लाख रुपया था, उसने साढ़े सत्रह करोड़ रुपए जमा किए और फिर अठारह करोड़ वापस ले लिए। अब इससे फायदा क्या हुआ है ये मैं आपको बताना चाहता हूं। आतंकवाद कम हुआ है, नक्सलवाद कम हुआ है, कश्मीर में पैसा लेकर ढेला फेंकने वालों की संख्या में बहुत कमी आई। मेरे पास सब आंकड़े हैं अधिकृत।
प्रधानमंत्री को आठ नवंबर को पता था कि ये तो मैं सिर्फ देश को कह रहा हूं बहकाने के लिए, लेकिन असली तो हमको एक अमेरिकी एजेंडा पे काम करना है, डिजिटलाइजेशन करना है। यह प्रधानमंत्री को नहीं पता था, फिर किसने किसको झांसा दिया? मेरा यह आरोप नहीं कि प्रधानमंत्री देश को धोखा दे रहे थे, वो तो शायद जांच होगी तब पता चलेगा, लेकिन क्या यह संभव नहीं है? कौन सच बता रहा है? मेरी यही मांग है, क्या बताइए क्या सच क्या था? क्या आपने कोई पूरी तैयारी के बगैर आपने एकदम ही घोषणा कर दी जिससे इतनी तक।
तो नोटबंदी के बाद क्या फायदा हुआ, क्या नुकसान हुआ, ये सभी बातें ये मंत्री हमारे इस खास कार्यक्रम में रख रहे हैं।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।